प्रधानमंत्री मोदी ने देशवासियों को दिवाली की बधाई दी है। Tweet करके पीएम मोदी ने कहा है कि दीपावली के पावन अवसर पर देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं। मेरी कामना है कि ये प्रकाश पर्व आप सभी के जीवन में सुख, संपन्नता और सौभाग्य लेकर आए। तो पीएम मोदी ने Tweet करके पूरे देशवासियों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं दी हैं। और आपको बताते चले कि इस बार भी हर साल की तरह प्रधानमंत्री जवानों के साथ ही अपनी दिवाली मनाने वाले हैं और इसी कड़ी में वो जम्मू कश्मीर जाएंगे। वहां पर जवानों के साथ दीपावली का ये शुभ दिन बिताएंगे। तो पिछले सात साल से प्रधानमंत्री लगातार जवानों के बीच दिवाली के इस शुभ अवसर पर रहते हैं। वहीं हर साल की तरह इस बार भी पीएम दीपावली का त्योहार मनाने जवानों के बीच पहुंचेंगे। पीएम मोदी जम्मू कश्मीर में राजौरी के नौशेरा सेक्टर में दीपावली मनाएंगे और यहां पर पीएम मोदी फॉरवर्ड पोस्ट का दौरा भी कर सकते हैं। और इससे पहले साल 2019 में पीएम मोदी ने राजौरी सेक्टर में जवानों के संग दिवाली मनाई थी। तो 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जवानों संग दीपावली मनाने के लिए जम्मू कश्मीर के नौशेरा जा रहे हैं और ये लगातार आठवां साल है जब पीएम मोदी दिवाली के दिन जवानों के बीच होंगे। तो एक बार फिर से जवानों के साथ ही ये प्रकाश पर्व मनाने वाले हैं। दिवाली का अवसर पीएम मोदी इस शुभ अवसर पर, शुभ दिन पर जवानों के बीच एक बार फिर से नजर आएंगे और ये आठवीं बार है। 2014 से अगर बात करें 2020 तक सात साल लगातार पीएम मोदी जवानों के बीच रहे दीपावली के इस शुभ दिन पर। और देशवासियों से उन्होंने कहा कि आप लोग भी जवान भाइयों के लिए एक दिया अपने घर में जरूर जलाएं। ये अलग-अलग तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। 2014 से लेकर के 2020 तक पीएम मोदी ने जवानों के साथ अलग-अलग जगहों पर दिवाली मनाई है। कभी राजस्थान, कभी जम्मू कश्मीर, कभी पंजाब, हिमाचल प्रदेश और साथ ही उत्तराखंड में भी पीएम मोदी गए। भारत पाकिस्तान बॉर्डर पर भी गए। राजस्थान में, जम्मू कश्मीर के राजौरी और जहां पर भारत पाकिस्तान बॉर्डर है वहां पर जवानों के साथ पीएम मोदी ने दीपावली मनाई थी।